Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम arithmetic mean चैप्टर में से अपना discrete series को सॉल्व करने वाले हैं। तो सबसे पहले discrete series की पहचान कैसे होती है? गाइस इस सीरीज को discrete series कहते हैं जिसमें आपको x के साथ उसकी फ्रिक्वेंसी भी गिवन होती है। इससे पहले हमने इंडिविजुअल सीरीज देखा था जिसमें कोई भी नंबर्स अगर हमें गिवन होते हैं तो वो इंडिविजुअल सीरीज होती है, इसके साथ f नहीं होता। लेकिन जब भी हमारे साथ फ्रीक्वेंसी होगी वो discrete series बन जाती है। और थर्ड गाइस हमारी कंटिन्यूअस सीरीज को पहचानना बहुत आसान है, उसमें हमारा 0 टू 10, 10 टू 20 एक चेन होती है, उसे कंटिन्यूअस सीरीज कहते हैं। तो अब हम इस सीरीज को जज कर सकते हैं ना, ये कंटिन्यूअस तो है नहीं, राइट? और प्लस इसके साथ फ्रीक्वेंसी है तो ये discrete series है, क्योंकि इंडिविजुअल सीरीज के साथ फ्रीक्वेंसी नहीं होती, सिर्फ discrete series के साथ और कंटिन्यूअस सीरीज के साथ फ्रीक्वेंसी होती है, राइट? तो अब ये discrete series है हम लोगों की, अब हमें इसे सॉल्व करना है। आज के इस वीडियो में गाइस हम तीनों Method से, यानी कि हमारे पास डायरेक्ट, एज्यूम मीन जिसे शॉर्टकट Method भी कहते हैं, और स्टेप डेविएशन, तीनों Method से सॉल्व करना सीखेंगे। और आप जानोगे गाइस ये बहुत आसान है सॉल्व करना। सबसे पहला जो हमारा फॉर्मूला होता है मीन का, वो होता है समेशन एफ एक्स को डिवाइड करना है समेशन एफ से। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, एफ का टोटल कर लो, यानी कि फ्रिक्वेंसी का टोटल कर लेना है हमने। तो यहाँ पर अगर मैं इसका टोटल करूँ तो गाइस ये टोटल आ रहा है हंड्रेड, ठीक है। अब मुझे एफ एक्स निकालना है, तो यानी कि आपस में मल्टीप्लिकेशन करनी है, बच्चों वाला काम है ये तो। ये हो गया फिफ्टी, ये हो गया टू हंड्रेड, ये हो गया ट्वेल्व हंड्रेड, और कई बार इसमें भी गलती हो जाती है तो ध्यान से करना है गाइस। वन टू फाइव ज़ीरो। अब अगर मैं इसको टोटल करूँ कितना आएगा समेशन एफ एक्स, तो ये हो गया थर्टीन हंड्रेड, फोर्टीन, फिफ्टीन, फिफ्टीन और टू थाउजेंड हो गया थर्टी फाइव हंड्रेड, राइट। तो आसान था ये वाला। अब हमारा फॉर्मूला क्या है, समेशन एफ एक्स थर्टी फाइव हंड्रेड आ रहा है, समेशन एफ कितना आ रहा है, ऑलरेडी हंड्रेड आ रहा है। फर्स्ट स्टेप में हमने सबसे पहले यही कैलकुलेट किया था, तो अब ये आ गया थर्टी फाइव, तो आपका मीन कितना आ गया, थर्टी फाइव आ गया। अब गाइज आप चाहे इसे इस Method से सॉल्व करो, इससे करो, इससे करो, आंसर थर्टी फाइव आना चाहिए, ठीक है। अब हम कैलकुलेट करेंगे assumed mean method से, जो कि बहुत आसान है गाइज। आपने ये Method देखा ना, ठीक है, इसमें हमारा फॉर्मूला क्या था, समेशन एफ एक्स अब डिवाइडेड बाय समेशन एफ। अब वाले फॉर्मूले में हमें एज्यूम करना है सबसे पहले एक मीन, तो हमें एफ एक्स निकालने की नीड नहीं है, ठीक है। तो हम एफ एक्स को हटा देते हैं, ठीक है। हमें सबसे पहले क्या करना है, एज्यूम मीन फाइंड आउट करना है। तो एज्यूम कौन सा करें भाई, कौन सा, तो जो भी आपको लग रहा है ना मिडल है वो कर लो। यहाँ पे हम थर्टी को एज्यूम कर लेते हैं। एज्यूम करने के बाद आपको डी निकालना होता है। डी क्या होता है, डेविएशन, जो कि होता है एक्स माइनस ए। इसमें से इसी वाला मीन को माइनस करना, तो यानी कि एज्यूम मीन हमारा थर्टी था, तो ten minus thirty minus twenty, twenty minus thirty minus ten, thirty minus thirty zero, आप कुछ भी एज्यूम कर सकते हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि यही करना है। आप ट्वेंटी भी एज्यूम करो, आप फोर्टी भी करो, तब भी आपका आंसर जो इस वाले केस में थर्टी फाइव आया था वही आएगा, ठीक है। अब डी निकालने के बाद गाइस हम लोगों को एफ डी निकालना है, तो एफ डी निकालेंगे, यानी कि एफ को अब हमें एक्स से मल्टीप्लाई नहीं करना, डी से करना है। भाई निकाला है तो उसी से करेंगे। अब करा तो ये हो गया माइनस हंड्रेड, ये भी माइनस हंड्रेड, जीरो, ये हो गया टू हंड्रेड, ये हो गया गाइस फाइव हंड्रेड। तो अगर हमें इसका समेशन करूँ, ये minus two hundred plus two hundred से कट गया तो यहाँ आ गया फाइव हंड्रेड। अब इसे फॉर्मूले में पुट करते हैं। आपने एज्यूम मीन क्या माना था, थर्टी प्लस फॉर्मूला क्या है, F D, summation of F D five hundred divided by summation of F, कितना है समेशन ऑफ एफ हंड्रेड, ठीक है। कट करा हमने, ये पाँच, तीस प्लस पाँच कितना हुआ, पैंतीस हो गया ना। तो इससे भी अगर आप करोगे आंसर यही आएगा, राइट। अब बात करते हैं गाइस स्टेप डेविएशन की, जो इसका एक स्टेप और एक्स्ट्रा करते हैं और आंसर आ जाता है हम लोगों का। यानी कि आपको एक्स ऐसी मानना है, एफ डी भी निकालना है, लेकिन आपको अब एफ डी नहीं निकालना, आपको क्या करना है, आपको एफ डी डैश निकालना है। तो यानी कि डी निकालने के बाद हमें डी डैश निकालना होता है। डी डैश क्या होता है, डी को डिवाइड करना उसके कॉमन फैक्टर से। तो आप सबसे पहले डी को डिवाइड करो कॉमन फैक्टर से। तो अगर डी आपका ट्वेंटी आया तो कॉमन फैक्टर कौन सा है, कौन सा टेबल से ट्वेंटी टेन सब जा सकता है, तो टेन एक है गाइस जो ज़ीरो है सबसे ज़्यादा कॉमन है इसमें। हम आइडेंटिफाई भी इसी से करते हैं कि कौन सी चीज़ कॉमन है, तो टेन से कर देते हैं इसको divide, minus two minus one zero one two. अब क्या करना है, वही पहले वाला स्टेप एफ डी डैश, पहले हमने एफ डी को मल्टीप्लाई करा था, अब एफ डी डैश को। तो एफ तो हमें पता है, डी डैश निकल चुका है, ये हो गया minus ten, minus ten, zero, twenty, fifty. अब आप नोटिस करना गाइस, सब कुछ सेम था इस वाले फॉर्मूले में, सब कुछ सेम है, बस एक ज़ीरो कम आ रही है, ठीक है, क्योंकि हमने उसे टेन से डिवाइड कर दिया है। अब अगर हम इसे सॉल्व करें, माइनस ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी से गया तो बचा फिफ्टी। अब फॉर्मूला क्या है, यही वाला एग्जैक्ट फॉर्मूला लग रहा है, assume mean plus F D dash. अब एफ डी की जगह क्या आ गया, एफ डी की जगह एफ डी डैश। तो हमने जो डी डैश पहले निकाला था उसको मल्टीप्लाई किया एफ से, तो हमारा आया फिफ्टी। डिवाइड किससे करना है, समेशन एफ से, जो कि है हंड्रेड, लेकिन मल्टीप्लाई कर देना है गाइस, किससे हमें मल्टीप्लाई करना है, common factor that is C, जिससे हमने डिवाइड किया था उसी से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, जो कि टेन था। अगेन ये फाइव हंड्रेड बन गया, हंड्रेड से डिवाइड किया, ये कटा, थर्टी प्लस फाइव थर्टी फाइव। तो आप किसी भी मेथड से सॉल्व करो आपका आंसर सेम आएगा। इवन आप फॉर्मूले को भी नोटिस करोगे ना गाइज, वो भी सिमिलर ही है। सो, बहुत ही इजी कंसेप्ट है, एक दो क्वेश्चन ट्राई करो आसानी से हो जाएंगे। जो नहीं होगा मेरे साथ इंस्टाग्राम पर शेयर करना, मेरी आईडी है tabita massey. और गाइस अगर वीडियो समझ आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.